ग्रीन गोल्ड कहते हैं ना, ऐसे ऐसे आपको पौधे दिखाने वाले हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये स्वर्ग है। ये खिलखिलाते सरसों के पीले रंग के ये फूल, मतलब जन्नत है। ऐसा नज़ारा आपको और कहीं नहीं मिलेगा। देख सकते हैं क्या मतलब माहौल है ये गांव का। भले आप थोड़े पैसे कम कमा लें, लेकिन ये जो लाइफ है ना, इसे एक बार ज़रूर फील कीजिए। एक बार इस लाइफ को भले थोड़े समय के लिए ज़रूर जी कर देखें, और ये लाइफ शहर में आपको नहीं मिल सकती। तो दोस्तों, आज मैं अपने फ्रेंड के फार्म हाउस पे आया हूँ। हमारा गांव है डिस्ट्रिक्ट जलंधर में, और ऐसे ऐसे आपको पौधे दिखाने वाले हैं जो यूनिवर्सिटी में, खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी में मिलते हैं और कहीं नहीं मिलते हैं, और काफ़ी हद तक पंजाब में ख़त्म होते जा रहे हैं। ये देख सकते हैं पूरा ऑर्गेनिक फार्म हाउस है ये। और पहले ये दिखाता हूँ आपको थोर, ये आम ही हमारे खेतों में जो बाड़ लगाते थे तो वहाँ ये काम आता था। ये थोड़ा ना, ये थोड़ा है।
हाँ थोड़ा ये
और ये देखिए, ये है गुम्मी गुम्मी इसको ग्रीन गोल्ड कहते हैं ना, ग्रीन गोल्ड कहते हैं।
गुम्मी। हाँ ग्रीन
मतलब इसके ऊपर जो गुम्मी लगती है, अभी लगा नहीं है, उसको खाते हैं तो बहुत ही शुगर बीपी के लिए कंट्रोल करने के लिए मतलब बहुत है बढ़िया।
शुगर बीपी के मरीज के मरीज
और ये है इंसुलिन।
इंसुलिन।
इंसुलिन भी शुगर को कंट्रोल करने के लिए, इंसुलिन का देखते होंगे जो शुगर पेशेंट है इंजेक्शन लेते हैं, तो ये रियल इंसुलिन है। इसका एक पत्ता आप सुबह चबा कर खा लेंगे तो आपकी शुगर जो है ख़त्म हो जाती है।
इंसुलिन जो है ना बैल बैलेंस बैलेंस रहेगा।
हाँ, बॉडी का इंसुलिन जो इक्वल हो जाता है। और अभी ड्रैगन फ्रूट भी दिखाते हैं जो बहुत कॉस्टली मिलता है हमें। तो ये देख सकते हैं, ये ड्रैगन फ्रूट है लगा हुआ और
अभी इसको फ्रूट लगेगा,
लगेगा। अभी ये देख सकते हैं, अभी इतना ही हुआ है, इसकी ग्रोथ होगी तो इस पे ड्रैगन फ्रूट लगेगा।
अभी ग्रोथ करेगा और ग्रोथ इस पे फल आ जाएगा।
तो अभी आपको दिखाता हूँ, जो कहते हैं कि खाने से कभी भी एनर्जी वीक नहीं होती इंसान की, मतलब घोड़े की तरह रहता है इंसान। और हर वैद्य जो है वो बोलता है इसे खाने के लिए, रामदेव भी बोलते हैं। तो ये है वो पौधा, इसे अश्वगंधा कहते हैं दोस्तों। अश्वगंधा खाने से कभी भी वीकनेस शरीर में नहीं आती है। तो ये देख सकते हैं आप, ये लगा हुआ है इसमें, ये डोडी है, निकाल तो जरा,
ये ले भाई, ये ले भाई,
कट के दे जरा। तो ये देखिए, ये इसके अंदर जो बीज है, बिल्कुल छोटा सा ग्रीन सा बीज है इसका। और इसे तीन बीज आप, थोड़ा सा कड़वा है, तीन बीज अगर आप डेली खा लेते हैं तो वीकनेस आपके पास भी नहीं आ सकती, मतलब ऐसा कहना है जो भी हमारे आयुर्वेदिक वैद्य हैं।
ये कड़ी पत्ता है।
तो ये रियल अश्वगंधा का आप देख सकते हैं पौधा लगा हुआ है यहाँ पे। और कड़ी पत्ता तो आपने देखा भी होगा, आम सी बात है, मिल जाता है जो सब्जी की दुकानें रहती हैं। लेकिन अश्वगंधा, इंसुलिन, ये पौधे आपको कहीं नहीं मिलते, आपको खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी में ही मिलते हैं। ये भी देखिए कितना बड़ा इंसुलिन का ये भी पौधा लगा हुआ है। तो बहुत बेनिफिट है गांव में रहने का, सिटी में ये चीज़ें नहीं मिलती। तो अभी स्टीविया, स्टीविया जिसकी शुगर के लिए टैबलेट बनती है, शुगर फ्री रहता है।
शुगर फ्री मार्केट में आता है, मीठा है।
तो ये देख सकते हैं अभी बिल्कुल छोटा-छोटा है, ये देखिए ये है स्टीविया,
ये देखो भाई, खाकर देखो इसको, खाकर देखो इतना मीठा है ना।
बिल्कुल जी वैसे लग रहा है जैसे हमने चीनी खा ली हो। तो स्टीविया की आपने शुगर भी सुनी होगी, मार्केट में बड़े मॉल में मिलती है, काफ़ी कॉस्टली रहती है स्टीविया की जो शुगर रहती है। तो ये देख सकते हैं ये लगे हुए हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे हैं, अभी देख सकते हैं ये अभी ग्रोथ कर रहे हैं और ये बहुत अभी हो जाएंगे बड़े।
अभी ग्रोथ कर रहे हैं ना।
देखिए एकदम गुड़ की तरह और शुगर चीनी की तरह बिल्कुल मीठी है ये स्टीविया के जो पत्ते हैं। तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पे लगाए हुए हैं हमने।
अंजीर अंजीर दिखाइए, अंजीर।
अभी इंजीर आपको दिखाता हूँ, और बिल्कुल ये सारे जितने भी हैं दोस्तों ऑर्गेनिक हैं, इसमें कोई खाद दवा जहरीली या ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे।
ये देखो भाई, ये अंजीर लगा हुआ है, ड्राई फ्रूट है जो है ना
तो बहुत मौका मिला है मुझे यहाँ। ये देख सकते हैं अंजीर, अंजीर का ये देख सकते हैं पौधा लगा हुआ है, ऊपर भी फल लगा हुआ है।
भाई अंजीर।
और यहाँ पे ये देखिए ये अंजीर लगे हुए हैं यहाँ पे, अभी कच्चे हैं, छोटा है फल, तो बड़ा होगा तो फिर ये भी मज़ा है खाने का। और दवाई के बिना ऑर्गेनिक चीज़ें बहुत कम है आजकल मिलती हैं। और यहाँ देखिए ये नींबू वगैरह, ये तो वैसे आम सी बात है, ये नींबू का पौधा है। और इधर आम का पौधा भी है, जामुन का पौधा भी है, और ये अनार भी है, देखिए यहाँ पे अनार लगा हुआ है। तो ये देखिए यहाँ पे मधुमक्खी पालन भी है, और प्योर जो शहद रहता है, कहीं काटेगी तो नहीं।
ऐसे नहीं काटेगी भाई।
ओ ये देखिए ये मधुमक्खी का बॉक्स है, इसके अंदर मधुमक्खी जो शहद तैयार करती है, और यही शहद आपके पास सिटी में आता है। बहुत सारे लोग इसमें मिलावट भी करते हैं, लेकिन ये प्योर शुद्ध जो शहद है यहाँ पे। तो यहाँ फिट रहने के लिए वो हर चीज़, हर पौधा मौजूद है जिससे आप बीमारी रहित रह सकते हैं।
आजा सैलड दिखामा, सैलड।
तो अभी सैलड, ग्रीन सैलड जिसे वेट लूज़ करने के लिए या बहुत काम आता है, वो दिखाता हूँ आपको। और ये मार्केट में बहुत कॉस्टली रहते हैं। और ये सब तो आप देख सकते हैं, ये लहसुन है, गार्लिक जिसे कहते हैं, और ये गोभी है, फूल गोभी है, और ये ग्रीन सैलेड, क्या नाम है इसका, है?
लेटस कहते हैं इसको, रेड रेड लेटस है ये वाला,
ये देखिए, ये रेड लेटेस है और ये ग्रीन लेटेस है।
ये ग्रीन लेटस है।
ये
आपने देखा होगा उधर सब में, में मैकडी में सभी बर्गर में उधर भी यूज़ होता है ये।
बड़े बड़े मॉल में मिलता है। ये देखिए, मतलब कमाल की ये चीज़ें हैं जो। और एक सबसे बड़ी बात ये है कि ये ऑर्गेनिक है, इसमें कोई दवा खाद का इस्तेमाल नहीं किया हुआ है। तो ऐसी बहुत सारी। और पीछे देखिए सरसों के खेत में कैसे खिली हुई सरसों है, तो वो भी दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं सरसों के क्या खूबसूरत फूल खिले हुए हैं, देखिए। मतलब इनके लिए लोग बॉम्बे से शाहरुख खान काजोल पंजाब तक आए हैं। पटियाला साइड में बहुत सारी शूटिंग हुई है गानों की, जिसमें सरसों के फूल दिखाए जाते हैं और सरसों के अंदर बैठकर सरसों के देखिए, मतलब क्या नज़ारा है ये देख सकते हैं। पूरी फिल्मी शाहरुख खान वाली फील आ रही है अभी देखिए सरसों के खेत में। मतलब ये कुदरत का जो नज़ारा है ये सिटी में नहीं मिलता है। सिटी में सिर्फ प्रदूषण, शोर शराबा, यहाँ बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं, लेकिन ये कुदरत का जो नज़ारा है ये सिर्फ गांव में ही मिलता है। तो देख सकते हैं दूर तक जहाँ तक नज़र जाएगी पूरी हरियाली ही हरियाली है, पोल्यूशन फ्री है सारा। और सरसों देख के तो दिल खुश हो जाता है। अगर आप सुबह सुबह इन पे नज़र डालें तो एकदम इतनी पॉजिटिव एनर्जी मिलती है कि पूरा दिन आपका सफल हो जाता है। तो बहुत ही आज का दिन मज़ा आ गया ये सब चीज़ें देखने के बाद। तो ये देख सकते हैं सरसों के साथ साथ ये जो वाइट कलर के फूल हैं ये मूंगरे हैं। मूंगरे की हम सब्जी बनाते हैं। ये देखिए ये मूंगरे हैं। तो ये सब हरी जो चीज़ें हैं ये खाने से वैसे ही आपका जो लीवर है ये सब मतलब फैटी भी हो तो एकदम स्ट्रांग हो जाता है। लीवर स्ट्रांग है तो आपकी पूरा शरीर स्ट्रांग है। तो ये सारी जो ग्रीनरी है लीवर को अच्छा बनाने में बहुत हेल्प करती है। तो देख सकते हैं सरसों है, सरसों के बीच में जो वाइट फूल है मुंगरे के। तो ऐसी और बहुत सारी चीज़ें हैं। और ये सारी खेती के लिए आप सोच रहे होंगे खाद दवाई नहीं डलती तो क्या डलता है, तो भाई इसको ऑर्गेनिक बनाने के लिए ये देखिए ये गोबर का खाद है। जितनी भैंसें यहाँ रखी हुई हैं उनका ये गोबर यहाँ पे देखिए जमा हो जाता है और ये ही खाद जो इस्तेमाल किया जाता है खेतों में। एक तो फ्री है और दूसरा ये पौष्टिक बनाने में फसल को बहुत हेल्प करता है, नुकसान नहीं करता किसी तरह भी शरीर को। सबसे पहले यही खाद यूज़ किया जाता था। आजकल जो आ गया फर्टिलाइज़र, जो बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां आ गई हैं खाद और दवाइयाँ बनाने वाली, जिन्होंने आदमी के इंसान के शरीर को खोखला कर दिया है। तो यहाँ पे सब ऑर्गेनिक है। और ये भाई यहाँ रहता है, सारा नज़ारे लेता है भाई यहाँ काम के, है ना। फुल नज़ारा है ना,
फुल नज़ारा है।
देखिए फुल नज़ारा है। ये नज़ारा कहीं भी शहरों में नहीं मिलता। और नहाना हो तो ये देखिए देसी स्विमिंग पूल है हमारा, तो इसमें आप कितनी भी गर्मी हो दो डुबकी लगाएंगे और एकदम ठंडी महसूस होने लगेगी। ये छोटा स्विमिंग पूल है खेतों को पानी लगाने वाला। और इधर देखें तो भैंसें, ये देखिए सब भैंसें हैं, एकदम आपको प्योर दूध, दही, मक्खन, देसी घी सब प्योर मिलता है यहाँ गांव में भैंसों का। और मुर्गियाँ भी रखी हुई हैं भाई ने, खरगोश भी रखे हुए हैं। तो ये कुत्ते हैं जो अभी ड्रोन को पढ़ रहे थे चीख चीख कर। और यहाँ बत्तख भी है, और ये बत्तख पड़ती भी है भाई, मारने को पड़ती देखो, है ये ले। और बत्तख भी है इसके अंदर, और बत्तख बहुत आरामी है, काटने को भागती है। और इधर खरगोश है, खरगोश दिखाता हूँ आपको। तो वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए आपको शॉर्ट में ही अभी एंड करते हैं। तो देखिए ये खरगोश है, ओए ये ले, ये देखिए भाग के आ गया सरसों के फूल को खाने के लिए। तो ये चीज़ें आपको पॉजिटिव एनर्जी बहुत देती हैं। ये देखिए ये मीठी सरसों है जो फेमस है पंजाब में, सरसों का साग और मक्की की रोटी। तो ये सरसों का साग है, इसे तोड़कर दिन भर पकाया जाता है, तब जाकर स्वादिष्ट जो साग और मक्की की रोटी बनती है। तो ये देसी सरसों है, मीठी सरसों बोलते हैं इसको। बहुत ही स्वाद जो है पौष्टिक इसका साग बनता है। और ये भैंसों का चारा है। तो ये आज का व्लॉग देसी व्लॉग समझिए, गांव का माहौल आपको जो वो दिखाने लाए थे आज। तो यहाँ आपने देखा हर ऐसी चीज़ है जो आपको फिट रखती है, बीमारियों से रहत रखती है। तो देखिए हर चीज़ है, भैंसों का देखिए तबेला है ये पूरा, और शुद्ध मक्खन वाइट वाला जो है ना वो यहाँ मिलता है गांव में, दूध प्योर मिलता है।
कोई इंजेक्शन या मिलावट नहीं है। ये है गांव का असली जो माहौल है, ये चढ़ता पंजाब है और लहता पंजाब पाकिस्तान में है। और देख सकते हैं क्या मज़ेदार सरसों की खेती है। और ये देखिए ये बादाम का पेड़ है। तो अभी देखिए यहाँ पे ये फूल निकले हुए हैं, बादाम अभी लगे नहीं हैं। मतलब कहते हैं कि पंजाब की जो मिट्टी है ना, ये ये मिट्टी ऐसी है कि इसमें कोई भी किसी भी किस्म का बीज डाल दो वो आपको निराश नहीं करेगा, वो उगेगा, उसका फल भी आपको मिलेगा और एकदम परफेक्ट मीठा फल मिलेगा आपको। देख सकते हैं कि बादाम भी यहाँ पे हो रहा है, इंसुलिन है, अश्वगंधा है और ये सेब का पेड़ भी देख सकते हैं यहाँ पे, इसके भी अभी पत्ते निकल रहे हैं, हैं?
एप्पल है, इसको ग्रीन लगेगा, रेड नहीं होगा, रेड नहीं होगा, ग्रीन होगा,
ये ग्रीन एप्पल है, ये ग्रीन एप्पल है और ये साथ में जामुन का पेड़ भी है।
रेड नहीं होता, ग्रीन होता है।
तो अभी मेहंदी का पेड़ भी दिखाते हैं आपको। हाथों में जो मेहंदी लगाई जाती है दुल्हन के, तो वो मेहंदी भी यहाँ पे तैयार होती है। तो मेहंदी का पेड़ भी दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं ये मेहंदी का पेड़ है, ये देखो हाथ पे रखी दी है, इसे रगड़ के पीस कर इसे मेहंदी तैयार हो जाएगी। तो ये है पौधा मेहंदी का। तो ऐसा कोई भी पौधा नहीं है जो यहाँ इस पंजाब की मिट्टी में ना उग सकता हो। पंछियों की आवाज़ कितनी सुंदर लग रही है। और ये सारा देख सकते हैं भैंस का गोबर जो खाद बनाने के काम आता है। और देखिए पंछी भी कितने खुश रहते हैं यहाँ पे। देखिए ये बंगला भगता है। ऐसा माहौल हर किसी को नहीं मिलता है देखने के लिए। तो भाई हमने तो बॉम्बे की लाइफ भी देख ली है, गांव की लाइफ भी देख ली है, लेकिन मस्ट बेटर है village life. भीड़ भड़क्के से, शोर शराबे, पोल्यूशन से सुकून चाहिए थोड़ी देर के लिए तो आप किसी भी गांव में आ जाएं, किसी भी देश का विलेज एरिया हो तो आपको एकदम दिल से सुकून मिलेगा, रूह को सुकून मिलेगा दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो, गांव का माहौल अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को झट से लाइक जरूर कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।